जब मिले थे हम पहली बार तुम करीब आये थे मेरे तुम्हें मैं अच्छी लगने लगी थी और मैं भी तुम्हें पसंद करने लगे थी तब तुम्हें मेरे साथ वक्त बिताना अच्छा लगता था और मुझे भी तुमसे किया हर वादा सच्छा लगता था घंटो घंटो फोन पर बाते किया करते थे तुए और मुझसे मिलने के बाद अक्सर लेट सोया करते थे तुए हर बात पर तुम मेरे लिए केर दिखाते थे रूट जाओं मैं कभी तो तुम जट से मनाते थे 25 से 30 किलो मेटर तक रोज मुझे मिलने आया करते थे और उसके बाद मुझे गुमाने भी ले जाया करते तो क्यों आज साथ होकर भी हम साथ नहीं और क्यों इस रिश्टे में अब पहले जैसी कोई बात नहीं क्यों हमारे वो पहले जैसे हालात नहीं और क्यों आज मेरे हाथों में तेरा हाथ में एक छट के नीचे रहकर भी तू अजनेबी बन गया पता नहीं तू अचाना कितना क्यों बदल गया है ऐसा नहीं कि मैंने तुम्हें समझाने की कोशिश नहीं की पर कभी तुमने ही ये रिष्टा बचाने की कोशिश नहीं एक अरसे से जिन्देगी को ऐसे ही अज़ेस्ट कर रही थी और जो हो रहा था मेरे साथ उसे बेमन से एकसेप्ट कर रही थी और तू मेरी इसी बात का फाइदा उठा रहा थी मैं दिल लगा रही थी तू दिमाग चला रहा पर कब तक पर कब तक इन रिष्टों को घशीटा जाए जहां चलना भी हो मुश्किल वहां भला कैसे दोड़ा जाए पर अब सच बताओं तो बहुत ठक चुकी हो मैं और इस घिसी पीटी जिन्दगी से पक चुकी हो मैं जानती हूँ कि मुझे कोई समझ नहीं पाएगा तूटा था पहले भी ये दिल एक बार फिर से तूट जाएगा पर इस बार में खुद से एक वादा करूगी मैं हस्ती रहती हूँ अकसर इसलिए कोई जान नहीं पाता और इस हसी के पीछे का दर्द कोई पहचान नहीं पाता अब किसी को इतना पास नहीं लाउंगी मैं और किसी को इतना खास नहीं बनाऊंगी और ज़रूरी नहीं कि जबरदस्ती रिष्टों को निभाया जाए जूटी मुस्कुराहटों से बेमतलब सबको हसाया जाए हम अक्सर यह सोचकर चुप हो जाते हैं कि लोग क्या कहेंगे रिष्टिदार क्या कहेंगे और इस दर्द में रहना है या इससे बाहर निकलना है इसका फैसला सिर्फ आप कर सकते जरूरी नहीं कि अगर आपके पैरेंट्स के एक्सपीरेंस अच्छे हो तो आपके भी होंगे उनके डिसीजन्स अच्छे हो तो आपके भी होंगे जिस situation को आप face कर रहे हैं उसे आप ही बखुबी जानते हैं और कोई नहीं और जो आपको समझता होगा वो आपकी situation को भी समझेगा और शायद हमारा सफर यहीं तक हो यह सोचकर अच्छी memories को अपनी diary में रखकर उस chapter को बंद कर देना चाहिए क्योंकि हो सकता है आपकी किताब में कहानी नहीं किस से हो और अगर आप चाहते हैं कहानी लिखना तो आपको अपनी कहानी का main hero खुद बनना होगा क्योंकि अगर आप किसी और को अपनी कहानी का main hero बनाएंगे तो आपकी कहानी अधुरी रह सकती है लेकिन अगर आप खुद अपनी कहानी का हिरो बनेंगे तो आपकी कहानी जरूर मुकमल होगी है शुक्रिया बात बात हमारा उनसे वो लब करते हैं चूतिया बनाया तुमको